दोस्तों, इस video में हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने पीएफ अकाउंट की स्टेटमेंट download कर सकते हैं। दोस्तों, पीएफ अकाउंट की स्टेटमेंट से हमें अपने पीएफ अकाउंट में सभी रुपए का डेट वाइज पता चलता है, यानी कि किस डेट को कितने रुपए जमा हुए हैं ये पता चलता है। साथ ही हमारे पीएफ अकाउंट में टोटल कितने रुपए हो गए हैं यह भी पीएफ अकाउंट स्टेटमेंट में पता चल जाता है। दोस्तों, पीएफ अकाउंट statement download करने के लिए सबसे पहले हमें गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। यह पूरा प्रोसेस आप अपने फ़ोन में भी कर सकते हैं। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद हमें सर्च बॉक्स में पीएफ लिख के एंटर कर देना है। यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें ईपीएफओ मेंबर पासबुक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर कुछ इस प्रकार का एक लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें यूएएन यानी यूनिवर्सल अकाउंट नंबर और पासवर्ड, साथ में ही यहाँ पर ये जो नंबर दिख रहा है इनको टोटल करके यानी सम करके यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद हमें लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर मैं अपनी डिटेल्स एंटर कर देता हूँ। दोस्तों, लॉगिन करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें अपनी मेंबर आईडी सेलेक्ट कर लेनी है। दोस्तों, यहाँ पर यदि आपने एक से ज़्यादा कंपनियों में काम किया है तो यहाँ पर एक से ज़्यादा मेंबर आईडी यहाँ पर आपको दिखेंगी। जिस भी कंपनी का आपको अपना पीएफ अकाउंट statement download करना है उस कंपनी का मेंबर आईडी यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों, इसमें केवल एक ही मेंबर आईडी है, यानी एक ही कंपनी में यह एम्प्लॉय काम कर रहा है। हम यहाँ पर मेंबर आईडी को सिलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों, उसके बाद दोस्तों मेंबर आईडी सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस प्रकार का पेज हमारे सामने ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें व्यू पासबुक जो न्यू ईयर की है उस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर आप देखोगे कि कुछ इस प्रकार का स्टेटमेंट हमें दिखाई देगा। यहाँ पर हमें डाउनलोड पासबुक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर हमारा टोटल जो पासबुक है डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड पासबुक वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमें देखने को मिलेगा। यहाँ पर हमें डाउनलोड फाइल पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का एक पीडीएफ फाइल हमारा डाउनलोड हो गया है। इस वाले पेज को हम क्लोज कर देंगे और अब मैं आपको इस पीडीएफ फाइल पे क्लिक करके इसे ओपन करके दिखाता हूँ। दोस्तों, कुछ इस प्रकार का हमारा पीएफ अकाउंट का स्टेटमेंट download हो गया है। यहाँ पर हम अपने मंथ वाइज जो पैसे हमारे पीएफ अकाउंट में जमा हुए हैं उनको यहाँ पर हम चेक कर सकते हैं। साथ ही हमारा जो टोटल बैलेंस है उसको भी हम यहाँ पर चेक कर सकते हैं। दोस्तों टोटल अमाउंट चेक करने के लिए जो लास्ट वाली जो लाइन है क्लोजिंग बैलेंस वाली, वहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा जो टोटल अमाउंट है ये इस प्रकार से है, यानी कि एम्प्लॉय शेयर, ये वाला एम्प्लॉयर शेयर और ये वाला अमाउंट हमारा पेंशन का अमाउंट है। दोस्तों इन तीनों अमाउंट को टोटल करने पर जो अमाउंट आएगा वो हमारे पीएफ में अभी टोटल जो जमा अमाउंट है वो होगा। दोस्तों इस video से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेरी या सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। Thank you so much for watching. दोस्तों ये video आपको अच्छा लगा तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।